कौन सी भिन्न बड़ी है, कौन सी छोटी, देख कर ही आप लोग पता लगा पाएंगे। केवल तीन नियम है, तीन नियम आपको दिमाग में रखने हैं, तीसरे के अलावा कोई चौथा नियम आपको दिमाग में नहीं रखना है। चाहे जैसा भी क्वेश्चन आ जाए, भिन्न का पता करना हो, कौन सी बड़ी है कौन सी छोटी है, आप लोग तुरंत पता कर पाएंगे, लेकिन आपको बस तीन नियम दिमाग में रखने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं भिन्न क्या होता है। भिन्न जिसे इंग्लिश में बोलते हैं fraction. ये ऐसे लाइन खींचते हैं, ऊपर एक संख्या लिखी जाती है इसे अंश बोलते हैं, नीचे एक संख्या लिखी जाती है इसे हर बोलते हैं। इंग्लिश में इसे बोलते हैं न्यूमरेटर और इसे बोलते हैं डिनोमिनेटर। ये बात आप लोगों को समझ में आ गई। इसके बाद देखिए यहाँ पर पहला नियम, पहला नियम क्या कहता है कि जब भिन्न का हर क्या हो, बराबर हो। जब भिन्न का हर बराबर हो, हर मतलब ये नीचे वाली संख्या, तो जब नीचे वाली संख्या बराबर हो ना, तो जो ऊपर संख्या बड़ी लिखी होगी वो वाली भिन्न बड़ी होगी और जो ऊपर संख्या छोटी लिखी होगी वो वाली भिन्न छोटी होगी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर नीचे की सभी संख्याएं बराबर है ना, ऊपर कौन सी संख्या बड़ी लिखी है, ये वाली संख्या बड़ी लिखी है, तो सबसे बड़ी भिन्न कौन सी हो गई, सबसे बड़ी भिन्न हो गई सात बटे आठ। ये तुरंत आंसर आ गया। ठीक है, और सबसे छोटी कौन सी होगी, जो संख्या ऊपर सबसे छोटी लिखी होगी। सबसे छोटी कौन सी है, तीन है। सात, पाँच और तीन में सबसे छोटी कौन है, तीन है, तो सबसे छोटी भिन्न कौन सी होगी, तीन बटे आठ हो जाएगी। अब इस वाले क्वेश्चन को आप लोग खुद से बनाइए। हर यानी डिनोमिनेटर सेम है, ग्यारह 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 नीचे लिखा है, तो ऊपर जो सबसे बड़ा नंबर लिखा होगा वो भिन्न सबसे बड़ी होगी, जो सबसे छोटा लिखा होगा वो भिन्न सबसे छोटी होगी। तो यहाँ पर देखिए पाँच, दस और चार में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, दस है ना, तो ये बड़ी भिन्न हो गई। दस बटे ग्यारह क्या हो गई, सबसे बड़ी भिन्न हो गई। तो सबसे छोटी कौन सी होगी बताइए, सबसे छोटी इनमें कौन सी होगी, ये वाली होगी। क्यों, क्योंकि इसमें ऊपर क्या है, चार, और पाँच दस चार में सबसे छोटा कौन है, चार है, तो ये वाली भिन्न हो गई सबसे छोटी। बात समझ में आ गई। तो ये हो गया पहला नियम कि जब भिन्न का हर बराबर हो। अब दूसरे नियम की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा नियम होता है कि जब भिन्न का अंश बराबर हो, जब भिन्न का क्या हो, न्यूमरेटर बराबर हो, यानी अंश बराबर हो, ऊपर की संख्या जब सेम लिखी हो तो क्या करते हैं, जब ऊपर की संख्या सेम लिखी हो तो बस ये आपको देखना है कि नीचे की संख्या में सबसे बड़ा कौन है। जो सबसे बड़ा होगा वो सबसे छोटा होगा, जो सबसे छोटा होगा वो सबसे बड़ा होगा। क्या मैंने बोला, देखिए यहाँ पर जो ऊपर सबसे बड़ी होगी वो भिन्न सबसे बड़ी होगी, लेकिन यहाँ पर जो नीचे सबसे बड़ी होगी वो भिन्न सबसे छोटी हो जाएगी। उल्टा होता है, जस्ट उल्टा, इधर वाले का जस्ट उल्टा। तो यहाँ पर देखिए ऊपर नौ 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 लिखा है, तो यहाँ नीचे सबसे बड़ा कौन सा अंक लिखा है, ग्यारह है, तेरह है कि दस है, कौन सी संख्या सबसे बड़ी है, तेरह सबसे बड़ी है ना, तो ये वाली भिन्न सबसे छोटी होगी। उल्टा होता है हमेशा, ध्यान रखिएगा। तो जो संख्या नीचे सबसे बड़ी होती है वो भिन्न सबसे छोटी होती है। तो सबसे छोटी भिन्न कौन सी हो गई, नौ बटे तेरह। अब मैं आपसे पूछूं सबसे बड़ी भिन्न बताइए, तो जो नीचे संख्या सबसे छोटी लिखी होगी वो भिन्न सबसे बड़ी होगी। तो सबसे छोटी संख्या ग्यारह तेरह दस में कौन सी है? दस है। तो सबसे बड़ी भिन्न ये हो गई नौ बटे दस। ठीक है, अब चलिए एक क्वेश्चन आप लोग खुद से प्रैक्टिस कर लीजिए। यहाँ पर ऊपर देखिए न्यूमरेटर यानी अंश समान है, तो नीचे जो बड़ी होगी वो छोटी होगी, जो छोटी होगी वो भिन्न बड़ी होगी। तो सबसे छोटी संख्या कौन सी लिखी है? तेरह लिखी है। तो सबसे बड़ी भिन्न कौन सी हो गई? ग्यारह बटे तेरह हो गई। इसके बाद देखिए पंद्रह सत्रह तेरह में सबसे बड़ी संख्या कौन है? सत्रह है। तो सबसे छोटी कौन सी भिन्न हो गई? ग्यारह बटे सत्रह हो गई। अब हमारे कुछ स्टूडेंट कहेंगे कि सर जब भिन्न का हर ना बराबर हो ना अंश बराबर हो, तो एक केवल नियम ऐसा है जिसको आप हर जगह अप्लाई कर सकते हो, मतलब इन क्वेश्चन में भी अप्लाई कर सकते हो। ये तरीका आसान था इसलिए मैंने बता दिया, लेकिन उस नियम को आप लोग हर जगह अप्लाई कर सकते हो। तो नियम क्या है? जब ना तो अंश बराबर हो ना हर बराबर हो या बराबर भी हो, तो कैसे करते हैं? देखिए कोई भी भिन्न आप लोगों को लिखी हो तो कुछ नहीं करना है, सबके आगे आपको बस दो दो जीरो बढ़ा लेने हैं। कितने कितने? दो दो जीरो। इसके बाद देखिए सात नीचे लिखा है, ऊपर लिखा है दो सौ। आप भाग लगाइए, भाग लगाना मैंने आप सबको सिखाया है ना, बस यहाँ पर बस खेल भाग लगाने का है। कितना बाहर जाएगा? सात दूनी हो जाएगा चौदह, शेष कितना बचा? छः। इसको नीचे उतार लेना है, सात तो अट्ठी कितना हुआ? छप्पन। बस यहाँ पर हम लोगों को आगे कुछ भाग नहीं देना है, भागफल कितना आया? अट्ठाईस। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए अट्ठाईस, तो यहाँ पर शेष लिखने की जरूरत नहीं है। इसके बाद पाँच का भाग तीस में दीजिए, कितनी बार जाएगा? तो आप कहेंगे सर ये तो पूरा पूरा कट रहा है, पाँच छः का तीस हो गया, ठीक है, साठ आ जाएगा। यहाँ पर आप भाग देंगे तो कितना आएगा? देखिए सात का भाग तीन सौ में देंगे तो ये हो जाएगा सात चौको अट्ठाईस, कितना बचा? दो, और यहाँ जीरो उतार देंगे, सात दूनी होगा चौदह, यानी ये हो जाएगा कितना? बयालीस। अब बस आप लोगों को ये देख लेना है कि अट्ठाईस साठ बयालीस, इसमें जो संख्या बड़ी होगी वो भिन्न बड़ी होगी, जो संख्या छोटी होगी वो भिन्न छोटी होगी। तो कौन सी संख्या बड़ी है? साठ बड़ी है। तो कौन सी भिन्न बड़ी हो गई? तीन बटे पाँच भिन्न बड़ी हो गई। और 28 60 बयालीस में छोटी कौन सी है? 28 छोटी है, तो सबसे छोटी भिन्न कौन सी हो गई? दो बटे सात हो गई। ये बात समझ में आ गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, खुद से जरूर बनाइए। ये लिखा था पाँच बटे नौ, चार बटे सात, तीन बटे ग्यारह, इसमें कौन सी भिन्न बड़ी है? तो कुछ नहीं करना है, अपने मन से आपको दो दो जीरो आगे सब में लगा लेने हैं और बस भाग दे के देख लेना है। नौ का भाग दीजिए पचास पाँच सौ में, नौ पना कितना हुआ? पैंतालीस हो गया, फिर पाँच बचा और फिर जीरो उतारा, नौ पना पैंतालीस। बस आपको देखना है कि भाग में कितना आया, कितना आया? पचपन। इसके बाद सात का भाग चार सौ में देंगे, जब हम सात का भाग चार सौ में देंगे तो देखिए कितना आएगा, सात पना पैंतीस, पाँच बचा, फिर जीरो उतारेंगे, सात सत्ते उनचास, कितना आ जाएगा? सत्तावन आ जाएगा। अब यहाँ पर ग्यारह का भाग तीन सौ में देंगे, तीन सौ में देंगे तो कितनी बार जाएगा? देखिए ग्यारह दूनी होता है बाईस, आठ बचा, ग्यारह सत्ताईस सत्तर, सत्ताईस बार जाएगा, बस सत्ताईस यहाँ लिख देंगे। अब देखिए पचपन सत्तावन सत्ताईस कौन सी संख्या बड़ी है, सत्तावन बड़ी है ना, तो कौन सी भिन्न बड़ी हो गई, चार बटे सात भिन्न बड़ी हो गई। और कौन सी छोटी भिन्न हो गई, तो पचपन सत्तावन सत्ताईस में कौन सी संख्या सबसे छोटी है, ये वाली छोटी है सत्ताईस, तो तीन बटे ग्यारह भिन्न सबसे छोटी हो गई। ये बात समझ में आ गई। कोई भी आप भिन्न उठा लीजिए और इस लॉजिक से कर लीजिए, कभी आपका गलत नहीं आएगा। उम्मीद करता हूँ कि आज का जो ये कॉन्सेप्ट था ये सब आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आप एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है भिन्न बड़ी छोटी पता लगाने से संबंधित तो आप लोग बना पाएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए और कॉन्सेप्ट को लेकर के। Okay, thanks for watching guys.